हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियों हम बनाने वाल है ड्राइग और नए JS अप्लिकेशन जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास यहां पर तीन कोलम से एक कंपोनेट लाइब्रेरीज के लिए दूसरा जावस्क्रिप लाइब्रेरीज के लिए और दीसरा रियक्त हेल्पूं को भी पहले उपर रख सकते हैं किसी में और तोर हम एक से दूसरे कॉलम में भी टूरू को ड्राइग और ड्रॉप कर सकते हैं तो आज की इस वीडियों हम देखें कैसे हम अपनी वेबसाइट अप्लिकेशन में ड्राइग ड्रॉप की फंक्शनलिती लगा सकते हैं और यह तो चलिए वीडियो स्टाट करें तो यह हमारा ने जैस का अप्लिकेशन है जो की ने जैस और टाइप स्क्रिप्ट यूज यूज करके बना हुआ है और यह टेलवें css यूज करना जो यह हमारा page.tsx वाली फाइल है और यह हमें localhost 3000 पर रन हो रहा है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं एक component नाम का फोल्ड बनाते हैं src के अंदर और और उसके अंदर एक फाइल बनाते हैं और उसके अंदर एक फाइल बनाते हैं और यह हमारा client component होने वाला है तो हम यूज क्लाइंट क्योंकि इसमें क्या हम contest वापे रही यूज करेंगे तो यह इसको हमें client component बनाना होगा और इसको हमें यह आपर import करा लेते हैं हम क्या करते हैं सबसे पहले हैं यह दिने यूज करते हैं तो यह करेट करने क्लिया हमें क्या करना है सिंपल सबसे पहले है's to tag लेना ड्रॉप application उसके बाद हमें क्या तीन प्रत के हैं सिकनी में आपर फूंश करि लेना, लेकिन क्या उनल सिसक्किया इस कोई不同 CON 2 त्थान क्योंट मैं सेसी रही होटीजकर के अधि Mayo , लेकिन क्या हबता है और Northern छज सब्सक्तों निदक कॉंजकर के लिए होती है तो यह तीन कोलम वनाने वाल n झाल झाल data.tss file के अंदर हमारा यह data है जो भी टूडूज का जो data है तो इसको हम क्या करते हैं सबसे पहला है एक यूज एफेक्ट लेता है और एक इस्टेट लेता है हमारी कुछ data और सैट डेटा और हम क्या करेंगे यूज एफेक्ट के अंदर इस data को करेंगे अंदर आप यूज एकार्ट्स data और यूज इस्टेट इंपोट कर लेंगे है एंदर आप्ट के आट अंदर आप्पर्स दिखा रहा है जो कि type script की बज़े से हमें बोल रहा है कि हमें type define करना पड़ेगा तो हम क्या simple एक interface define कर देते हैं cards data के लिए और वो interface define करने के लिए तो बोड़ा easy हो जाएगा यहां से simple इसको पूरे को अफिकर कर लेते हैं क्या करते है id number title क्या है title का type है history id number और फिर name name का type भी हाँ history है i think id number ही है हाँ और इस use state को हम type देदेंगे data अब हमारी यह warning है हो जा चुकी है उसके बाद हमें क्या करना है हमें इसको map के धुरू रेंडर करेंगे तीनों cards को क्या करेंगे simple data.length cut true है तो data.map तो यह हमें जो वार्णिंग दिखा रहा है यह दिखा रहा है की की वज़े से की आप की यूज करो index अब इसके अंदर हमें यूज करना है की हमारे जो भी components यह तो हमारा ही हो गया columns हो गया तीन कॉलम में इन कॉलम के अंदर हमें एक map के तुरू की data.components.map map यूज करना है की component एक dip grade करते हैं और इसको क्या है simple margin देता है top bottom चार padding दे देता है top bottom चार और border और इसके अंदर component.name और इसको भी key दे देता है index सबसे पहले हमें क्या करना है with इनको one by three with दे देता है जिससे follow with ले ले तीन हो उसके बाद हमें क्या करना है simple एक-एक heading और देनी होगे जैसे कि हमने data में आकर देख सकते है component library javascript library तो हमें एक-एक heading और देनी है dot or title और इसको और इसको और क्या करना है गिरे है 400 इसको 600 क्या परस कर देता है I think a border काम भी कर रहा एक काम करते है फिर से इस border को फिर से border देने का try करते हैं तो सबसे पहला में एक मिनुट्ट सबसे पहला में क्या करना है बॉर्डर देना बॉर्डर ग्रे और ग्रे टूंड्रेड बॉर्डर और बॉर्डर तो 400 कर देते हैं इसको तो यह हमारा border यह हमारा UI complete हो चुका है अब हम देखते हैं कि drag and drop के functionality कैसे लगाते है तो हम क्या करेंगे अब रियक्ट की एक beautiful library है ड्रेग और रोप के लिए beautiful dnd beautiful dnd सबसे पहला हमें इसे install कर लेगा है क्योंकि हम type script use कर रहे हैं तो हम इसके types को भी install कर लेगा है तो हम नीच आगे देखते हैं तो क्या होता है सबसे पहले हम क्या करते हैं जो भी हमारा पूरा area न जहां पर हमें drag and drop की जो functionality लगानी है उसको क्या एक drag drop contest के अंदर रैप करा देते हैं पूरे के पूरे को उसके बाद जो भी हमारा component है यहां पर हमें dragable element या tool चाहिए तो उसको पूरे को dropable में बना देते हैं और जिनको हमें drag कराना होता है उन्हें dragable में बना देते हैं जैसे कि यह हमारा जो भी पूरा application है इसको हमने एक drag drop contest के अंदर रैप कराना है उसके बाद जो यह अलग अलग है library वाले columns हैं इनको क्या हमें dropable बनाना है dropable के अंदर इनको हमें जो प्रॉप्स है on drag end मतलब यह required है यह props अगर आप यह नहीं दोगे तो आपका application काम नहीं करेगा ठीक है तो on drag end और यह on drag end क्या काम करता है जो में भी हमारा logical जो पार्ट है वह on drag end ही handle करता जैसे कि कि हमने यहां से यह टूडू उटा के यहां पर डाल दिया तो यह जो भी यह logic handle कर रहा है वह on drag end के help सी हो रहा है ठीक है उसके बाद dropable और dropable होता है तो dropable और dragable क्या है इसके अंदर जो भी मतलब इनकी जो अंदर जो component होता है यह उसे function की तरह है भूलते हैं कि यहां function return करो function component हो इसको function return करो अभी हम चलते हैं और देखते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे है हमारी जितने पूरा application है उसको drag drop contest के अंदर app करा देखते हैं ठीक है इसको सबसे end में देखते हैं ठीक है उसके बाद हम क्या करेंगे हमारा जो भी मतलब जो भी columns है इनको dropable बनाएंगे तो और I think कि इसके बाद होना चाहिए और यह पोल रहा है कि की प्रॉप मिसिंग है तो की को क्या करेंगे हम data.id उसके बाद यह भूलता है कि इसके अंदर जो भी attribute है उनको as a function के through return करा हो तो हम क्या करेंगे simple एक callback function लेंगे और उसके पूरे पूरे जो element है उसको return करा देंगे simple I think कुछ bracket mistake हो चुके है एक बाद चेक कर लेते हैं इसके अंदर होना चाहिए अब यह आप आके देखो के तो यह बता रहा है कि कुछ dropable जो आईडी है वो मिसिंग है तो dropable id देते हैं dropable id देने के लिए का करेंगे simple dropable और यहां पर जो भी हमारा इंडेक्स होगा यहां simple data.id इसको एक dropable id देतेंगे इसके बाद यह जो एक प्रॉप्स लेता है प्रोवाइडेड एक प्रोवाइडेड और इस प्रोवाइडेड को हमें इसको मतलब ड्रॉप करते हैं तो देखो एक प्रोवाइडेड द्रॉप करते हैं तो देखो कि अपने आप स्पेस बन जाता है तो यह स्पेस बनने के लिए हमें प्रोवाइडेड प्रोवाइडेड डॉट प्लेस फोल्डर को पास करना होगा तो यह हमारा dropable होगा अब इसके अंदर लोगी component है इनको ड्रेगेड बनाने ड्रेगेड बनाने के लिए अब रही सिंपल ड्रेगेड वल के अंदर हमें इसको पास करना और ड्रेगेड के अंदर भी सह मैंसी फंक्शन के दुरूर रिटन करेंगे इसको और सबसे पहला यहां पर क्या है हमें की पास करने हुगे कि मैं हम क्या पास करेंगे component.id I think यहां पर की की नेली है यहां से भी इस की को अटा देता है ठीक है अब हम क्या करेंगे है यहां पर ड्रेगेड में के अंदर भी एक ड्रेगेड आइड होती है और उसको सेन component.id उसके बाद index पास करेंगे index में आपको ज्यान रखना है कि index के अंदर index पास करना ठीक है यह जीचे आप ज्यान रखना की की के अंदर आपको index पास नहीं करना बीसकली इससे गया वार्निंग देगा और यह काम निए करेगा। आप एक बार पसकर के देखना कुछ अब इसके अंदर हमें प्रोवाइडेड प्रॉप्स यहाँ पर कुछ प्रॉप्स होता है जैसे प्रॉवाइडेड दॉट ड्रैगवलहंड़फ्स प्रोवाइडेड डॉट और ड्रेगेवल प्रोप्स और रेप भी पास करते हैं इसके अंदर प्रोवाइडर डॉट नवर्ए टीका है अब हमारा यह वर्क करेगा लेकिन तो करेगा लेकिन अभी तो हमारा घ्रेगेडड रवक का पर इसकÓ लीड वला पार बंप्रीन अब बात करतें स्कूलाई कि कि उप्याल यहां जासी यहां यहां उटाकर ड्रॉप करते हैं तो यहां पर यहां पर पर कर दें घर शैता ही हो क्या है बहुत समय शकुल है क्या है जैसे मेंटर एक तोरности को कि यहां यहां से इस object को doubt i a वहां से उठाके जिए ट Anda यांपा रेप्रित करेंगें ईया मैं चमना लॉ जिक के थो 28 ये तो हार कोड़ हो बहुँ है याम हाओ दो ओन्य करना है ये मैं में लॉजिक केशली टान्हां तो यह संये करते है यह काम करते हूं और गहां आप द्धंट वह अंगे से तो ओके से अंगे से अंगे सिंपल ओन रेग अन्द फंक्शन बनाते है कि तो कि शर्य ओन्रेय रेगे कि एक इवेंट होता है इवेंट कं ताम थिंगे रेजल्ट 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 तो जैसी हम event को console कराते हैं तो मैं आपको समझाता हूँ सबसे पहले हम देखते हैं कि console में तो हमें ध्यान रखना है कि जो यह पहला वाला है इसकी जो drop ID होगी, dropable ID है 0, इसकी dropable ID 1 है और इस वाले की dropable ID 2 है जैसी हम इसको उठाके यहां पर डालने की कोशिस करते हैं तो हमें देखना है दो चीज हैं here important source और destination source क्या होता है source basically इसका जो current है current वाला जो location वालो बो पात है हो है source source इसकी dropable ID है 0 होती है और हमने इसको destination क्या है हमाँ पर उठाके डालने कोशिस की one में dropable one में तो यही जीज important है कि source क्या है और destination इस source और destination के help दी हम क्या करेंगे कि माल लीजे सबसे पहले हम दो case चेक करेंगे कि अगर हमने same में माल लीजे यह ID 100 है और इसकी ID 200 है इसको हमने यहां से यहां पर उठाके डालने process की तो दोनों का source और destination की dropable ID same है तो हम क्या करेंगे एक case होनेगा हमारी यह की source or destination की dropable ID same है और दूसरा source or destination की dropable ID different है दो case है simple तो हमें क्या करना अगर source source or destination की ID same है तो हमें simply object को replace कर देना है मतलब तो destination वाले index पर उस object को मतलब add करा देंगे supply scale से तो देखते हम कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करते है source or destination को हैं district set करते हैं source or destination simple अब हम चेक करेंगे source dot dropable ID अगर बराबर है destination dot dropable ID के क्या मतलब इसका है जो ऐसे है कि मैंने आपको बताया है सबसे पहले हमें क्या है एक condition और चेक करने पड़ेगी कि अगर destination यह बाइचांस ऐसा होता है कि हम मैं समझाता हूं को कि अगर हम इसको मालेगे यह अगर इसको बाहर ही जाकर drop करने को सिस करते है तो इसका destination नल होता ठीक है तो यह केस में हम चेक करेंगे कि अगर destination नल है तो यह return करते है ठीक है मतलब यह जो area के अंदर जो object है इसका या फिर कोई भी object है उसका सबसे बहुत है इंडेक्स जिससे हम इंडेक्स में उसमें आकर बज़ कर सकें तो सबसे बहुत हम क्या करेंगे index check करेंगे, index जिए कैसे check करेंगे, index चेक करने के लिए चीप भूल हम क्या करता है, तुछ भी हमारा डेटा है, एक new data बना लेते हैं, और उसके अन्दर डेटा को टीज्ट करा लेते हैं तो डेटा के अन्दर हम क्या चेक करेंगे की तो हम देखेंगे कि जैसे ड्रॉपिवल आइडी जीरो है ठीक है और यहां पर जैसे अब देख सकते हो कि सूर्स ड्रॉपिवल आइडी जीरो है तो मतलब भी जीरो इंडेक्स है तो अरे का इंडेक्स हमें पता है जीरो ठीक है कर लेता है ठीक है drop evil और one यह हमें actually क्या return करेगा यह हमें return कर देगा कि हमारा array का index क्या है जो outer जो array हमारा जो main array उसका index क्या है जैसे हम इसको यह हो तो हमें यह return करते हैं कि जो 0 वाला इंडेक्स वाला जो array इसके अंदर try करते हैं जयसे इसमें करेंगे तो one वाले index के अंदर try try कर रहा है अब का करना है जो भी हमें zero यह वाला वाले index है उसके अंदर हमें components के अंदर हमें अंदर जो आपस में रेप्लेस करना है तो यह क्या से करेंगे है बड़ा सिंपल है न्यू डेटा के अंदर इंडेक्स .component एक्चुली क्या है वर्णिंग दे रहा है कि इंडेक्स का जो टाइप है वो नमबर नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको सिंपल सबसे पहले नमबर में कर लेंगे एक्चुली क्या है कि तो यहां पर है यूदेटा.components.splice .index .si , apple Review नमबर तो इसे अपकर आटा कहने, इसंपल समयचता है कि हमने क्या क्या कि हम ने क्या कर मैं दीगे чा हमिरे है arm ली ह। हमिरे कमाल लीगिस हमिरेbasul Coman इंडेक्स कि lijज好吃 ख़कर इसमें से agesesas sqlis का ze यूद्दानिग, यूदेक्स Серг splice करेगा तो return करता है यह उसको const element को return करता है ठीक और अब हम क्या करेंगे new data के अंदर component अंदर index component dot splice so destination dot index 0 और यहा पर EL को add यह हमने क्या क्या है क्या हमने क्या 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 है simple समझते हैं कि जो destination माल लीज़े हमने यहां से उठा के 0 वाले को one पर try गया तो हमने क्या किया company dot splice splice के अंदर destination dot index तो इस one वाले पर हमने क्या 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 है one की जगे पर इस वाले EL जो MRI element है उसको push कर दिया या फिर splice के help से add कर दिया क्योंकि हम array में add करना remove करना यह सारे operations इस पाइस के लिए कर सकते है ठीक है simple और उसके बाद हमें क्या करना है जो हमारी set data वाली data इसको इसके अंदर हमें new data को कर देना उसके बाद हम देखें कि material यह और voltage step यह हमारा सइसे काम कर रहा ठीक है अब हमें दूसरा case चेक करना है कि ELSIP ELSIP नहीं simple ELSIP करता है कि source और dropable ID है जो sorry source और destination की जो dropable ID हो different है तो हमें यह आप है दो case चेक करने पड़ेंगे ठीक है इसके लिए हम क्या करेंगे कि यह एक old index और एक होगा हमारा new index ठीक होगा new index basically क्या होगा कि जो destination.dropable ID से हमें उसका new index मिल जाएगा ठीक है तो उसके बाद हमें क्या है जो पुराना जो भी हमारा element है उससे हम उसको remove कर लेंगे तो यहां से old index से हम उसको remove कर देंगे और उसको new वाले पर add कर देंगे जो भी डेस्टिनेशन वाला होगा उस एरे के अंदर उस अब्जेक्ट के अंदर हम उसको add करा देंगे new index new data तो हम देखेंगे तो यह हमारा सही से काम करेगा लेकिन एक चीज है जो यहां पर important है वह important चीज है कि हमने इस डारक्ट डेटा को यूज क्यों लें किया इसको टी स्ट्रक्चर के बेसिकलिए यह इस डी अगर हम यहां पर सही डेटा को भी हठा दूना मैं तो आप देखो कि आप चीज देगे अब भी काम करेगी क्योंकि अमने इस्टेट को चेंज नहीं किया लेकिन अब भी यह सई सींग करता है विसकलि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि डील कोपी और अपने की अगा कइनम की का concept वड़ा होगा तो मैंने उसको और ब्रीच बार्पने कлекनद की को जिट्क लेकिन आप फिर हम hai रही हम हर विडा कि चाहलों प्या और अभी मैं आपको बता हुआ कि यह डीप कॉपी काम क्यों नहीं कर रहा था एक से कि अब आप आप अगर देखोगे तो यह आप आप सही से काम नहीं करेगा लेकिन पहले काम कर गाता है डीप कॉपी क्या होता है अगर एरिक के अंदर सुरी एरिक के अंदर नेस्टेड एरह है तो काम नहीं करता है तो उसके लिए आपको डीप कोपी का कंसेप्ट करना पड़ता है क्योंकि क्या होता है अब्जेक्ट का हमें से रेफरेंस को की होता है तो यह चीज आपको त्यान है मतलब त्यान देनी होगी तो तो यह हमारा जो application है यह complete हो चुगा है और code है जो आपको github पर मिल जाएगा आप जाके आप एक प्री से को download कर सकते हो देख सकते हो और library को जाके और explore कर सकते हो आपने देखा होगा बहुत सी साइटों में track drop थी functionality होती है तो आप अपने अकोडिंग क्रेट कर सकते हो तो thank you friends वीडियो कैसे लगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब माइच चैनल थैंक्यू व्रेंड्स